नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे S aur B ki jodi kaise hoti hai। दोस्तों, मैंने एक पोल किया था जिसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि जोड़ी स्पेशल जो मेरा चलता है, जिसको आपने बहुत प्यार दिया है, उसको मैं दोबारा से स्टार्ट करूं या नहीं करूं। तो आप लोगों ने काफ़ी हद तक उसमें मुझे मैसेज किया और वोट किया और कहा कि नहीं, आपको जोड़ी स्पेशल दोबारा से स्टार्ट करना चाहिए। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं S aur B ki jodi kaise hoti hai। शुरुआत में हम बात करेंगे S aur B वाले कैसे होते हैं और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि इन लोगों का आपस में कैसा होता है, आपस का जो इनका रिश्ता होता है वो कैसा होता है। देखिए, काफ़ी मजाकिया टाइप के होते हैं एस नाम वाले और आ, लेकिन गुस्सा जब आता है ना तो बड़ा तेज़ आता है और आ, बहुत ज़्यादा परेशानियों को जो हैंडल करने की जो इनकी क्षमता होती है वो मुझे लगता है कि बहुत अच्छी होती है। ये दिल के बहुत खूबसूरत होते हैं। इनकी शारीरिक रचना ऐसी होती है कि थोड़े गठीले दिखाई देते हैं और आ, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इनका रंग काला है, सांवला है, इस चीज़ से इनको कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात अपनी शेयर करते हैं और आ, लेकिन उन्हीं के साथ शेयर करते हैं जो इनके भरोसे के लोग होते हैं। ये कानों के कच्चों जो लोग होते हैं उनके साथ ये बिल्कुल भी रहना पसंद नहीं करते और अपने काम को तवक्को देते हैं, चीज़ों को फटाफट निपटाने में ये माहिर होते हैं। और थोड़े से देखा जाता है कई बार कि थोड़े से कंजूस किस्म के भी होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सब होते हैं, लेकिन थोड़े लोग जो होते हैं वो थोड़े से कंजूस किस्म के भी यहाँ पर देखे जाते हैं। लेकिन अगर इनसे कोई चीज़ मांगी जाए और इनके पास अगर वो है तो ये उसको देने में सामर्थ्यवान भी होते हैं और कई बार अपनी चीज़ भी उठाकर दे देते हैं, जिससे कई बार इन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इन्हें नए और पुराने सॉन्ग दोनों पसंद होते हैं और ज़्यादातर ये लोग इंट्यूटिव चीज़ों में, प्रोएक्टिव चीज़ों में इंटरेस्ट लेते हैं। एस नाम वाले जो होते हैं उनके दिमाग में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ उधेड़ बुन हमेशा चलती रहती है और अपनी ईमानदारी और समझदारी के बलबूते ही ये आगे बढ़ते हैं। प्यार के मामलों में ये इजहार खुदा के नहीं करते, लेकिन रिलेशनशिप को अपनी बहुत ज़्यादा अहमियत ये लोग देते हैं और जीवन साथी के साथ आगे बढ़ते हुए दिखाई देते हैं। वहीं बी नाम वालों की हम बात करें तो ये बहुत समझदारी के बारे में बात करते हैं और इनकी बात जो होती है वो थोड़ी सी ऐसी होती है कि कई बार लोगों को, सामने वालों को बुरी लग जाती है। छोटी-छोटी बातों को कई बार दिल पे लगा लेते हैं, जिससे परिवार में थोड़ा सा मनमुटाव देखा जाता है। लेकिन ये जैसे जैसे इनकी एज आगे बढ़ती है, ये अपने आप को और काफ़ी हद तक प्रोएक्टिव रखते हैं, नई नई चीज़ों में अपना बिलीव लेकर आते हैं। पैसे के मामले में अच्छे होते हैं, ठीक रहते हैं जैसे आता है। साथ साथ प्यार के मामलों में बहुत अति उत्साही में बहुत अति उत्साही देखे जाते हैं और अगर कोई सामने वाला प्रपोज करे तो ये बहुत ही जल्दी हाँ भी कर देते हैं। इनको थोड़ा सा धोखे से बचना चाहिए और भरोसा ये बहुत करते हैं, जिसकी वजह से कई बार इन्हें धोखा भी हो जाता है।
B नाम वाले अरेंज मैरिज के के मुकाबले love marriage, love cum arrange marriage में बहुत ज़्यादा आतुर रहते हैं और अपने टाइम को मैनेज करना इन्हें बखूबी आता है। अब इनकी अगर दोनों की कंपैटिबिलिटी की अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी अच्छी कंपैटिबिलिटी जो है वो देखी जाती है, क्योंकि दोनों समझदार हैं और अपने मसलों और मसाइल को सुलझाने के लिए ये काफ़ी हद तक तत्पर रहते हैं, क्योंकि एस के पास जो सोच है और बी के पास जो एक्शंस हैं वो जब दोनों मिलते हैं तो बहुत अच्छा ये संगम हो जाता है और बहुत बढ़िया तरीके से ये लोग आगे बढ़ते हैं। आ, दोनों अगर प्यार में हैं तो लव मैरिज काफ़ी अच्छी रहती है। हालांकि ये बहुत जनरल ट्रेंड है, आपको इसके लिए कुंडली का विवेचन, कुंडली मैचिंग, वो सब चीज़ें आपको करानी पड़ेंगी। और जिस तरह से लोग पैसे के मामले को हैंडल करते हैं, क्योंकि मैनेजमेंट जो होते हैं दोनों के वो अच्छे होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि एस जो होता है वो थोड़ा सा कम खर्चीला होता है, मैं कंजूस तो नहीं कहूँगा, कम खर्चीला होता है। वहीं बी थोड़ा सा खर्चीला ज़्यादा होता है। इस केस में एस जो है वो मैनेज करता है, लेकिन बी जो है वो एक्शन ओरिएंटेड है, एस थोड़ा सा एक्शन ओरिएंटेड नहीं है। एस सोचता बहुत है लेकिन बी एक्शन लेता है। तो जब दोनों की सोच साथ में आती है तो जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी और सरल हो जाती हैं। तो एस और b ki jodi काफ़ी हद तक अच्छी मानी गई है और बढ़िया मानी गई है। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, और अगली जो वीडियो हमारी आएगी उसमें हम बात करेंगे एस और सी वालों के बारे में। आप कमेंट करिएगा और बताइएगा कि आप कौन सी जोड़ी देखना चाहते हैं, और मैं बहुत सारी जोड़ियों के बारे में वीडियो बना भी चुका हूँ। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में।